कोट ने हमें फिलहल अलाव नहीं किया है, कोट ने इसलिए अलाव नहीं किया है क्योंकि जो हर्याना पुलिस डिपार्टमेंट है उन्होंने अप्लिकेशन लगाई थी कि जो हमारे ग्रेप्रवेश की तारीक रखी गई है उस समय वो सुरक्षा संदीप को प्रोवाइड नह करो यह कि तक प्रूल क करोई कज तक तक त्यारिय यह तो इसलिए यह थे सकते है यह फिर का मता सकते में शॉर हा उन्जिन संदीप को लाज परोल मिलें घृजसीं दिन में एक साथ संदीप के साथ ऊस गहर मेंग्रेप्र वेश बहुगी क्योंकि हिंडूस अमाज में शाद कोट ने हमें फिलहाल अलाव नहीं किया है क्योंकि जो हर्याना पुलिस डिपार्टमेंट है उन्होंने अप्लिकेशन लगाई थी कि जो हमारे गया प्रवेश की तारीक रखी गई है उस समय वो सुरक्षा संदीप को प्रोवाइड नहीं करवा पाएंगे तो इस वज़े से क करेंगी कि हमें गया प्रवेश के लिए परमीशन मिलेगी नहीं मिलेगी या मिलेगी तो कब मिलेगी और कितने टाइम के लिए मिलेगी उसके लिए क्या प्रवेश होने कि तयारी उसे पहले आप कहा रहोगे गया प्रवेश साथी कृठा करोगे कब तक तयारी है यह तो को सदीप के साथ उस घर में ग्रहपरवेश करूंगी क्योंकि हिंदु समाज में शादी के बाद में यही एक नियम है जो जरूरी है कोट ने हमें फिलहल किया है आयए का इसलिद आयए क्योंकि जो हरयाना पुलिस डिपार्टमेंट है उन्होंने अप्लिकेशन लगाई थी कि जो हमारे गया प्रवेश की तारीक रखी गई है उस समय वो सुरक्षा संदीप को प्रोवाइड नहीं करवा पाएंगे तो इस वज़े से कोट ने डिसाइड किया है कि वो सोला तारीक को डिसाइड करेंगी कि हमें गया प्रवेश के प्रवेश के लिए उसी दीन मैं एक साथ संदीप के साथ उस गर में ग्रेप्रवेश करूंगी क्योंकि हिंदू समाज में शादी के बाद में यही एक नियम है जो जरूरी है कोट ने हमें फिलहल अलाव नहीं किया है क्योंकि जो हर्याना पुलिस डिपार्टमेंट है उन्होंने अप्लिकेशन लगाई थी कि जो हमारे ग्रेप्रवेश की तारीक रखी गई है उस समय वो सुरक्षा संदीप को प्रोवाइड नहीं करवा पाएंगे तो इस वज़े से कोट ने डिसाइड किया है कि वो सोला तारीक को डिसाइड करेंगी कि हमें ग्रेप्रवेश के लिए पर्मिशन मिलेगी नहीं मिलेगी या मिलेगी तो कब मिलेगी और कितने टाइम के लिए मिलेगी कब तक ग्रह प्रवेश होने की तयारी उसे पहले आप कहा रहोगे? ग्रह प्रवेश साथ ही कृठा करोगे? कब तक तयारी है, यह तो कोड़ बता सकता है, या फिर भगवान बता सकते हैं, मैं नहीं बता सकती. और हाँ जिस दिन संदीप को ग्रह प्रवेश के लिए पैरोल मिलेगी उसी दिन मैं एक साथ संदीप के साथ उस गर में ग्रह प्रवेश करूँगी क्योंकि हिंदू समाज में शादी के बाद में यही एक नियम है जो जरूरी है